मंतरी जी दुखी है इस बात से दुखी है क्योंकि उनके समर्थकों ने उनके पोस्टर के लिए नगर निगम के कर्मचारियों से बदसलूकी कर दी अब वो अपने समर्थकों को सला दे रहे हैं कि वो पोस्टर ना लगाएं क्योंकि इससे स्वचता अभियान को धक्का लगेगा क्या निगम करमचारियों का कही न कहीं कल की घटना के बाद होसला डटाउन से भी आब बात करें मेरी संग्याम में आया है यह अच्छे मेर को आई दिया में पेपर में कि नकरने में उचित कार्णवाई की होटिंग अटना ची में भी सब्सक्राइब आने वाले समय में इसे होटिंग न लगे इसलिए कार्य करताओं को समझाईज दी जाएगा पूरी समझाई दे रहा हूँ दिदेश दे रहा हूँ कई भी होटिंग बन लागा इस मामले पर बीजेपी हमलावर है बीजेपी नेता और इंदोर नगर निगम के मेयर की माने तो इस मामले में अफाईयार दर्च करा जाएगा और दोश्यों के खलाव कारवाई के लिए सरकार पर दवाव डाला जाएगा क्योंकि जो भी हुआ वह बहुत गलत हुआ हमेशा से कुछ भी होता था निगम करें कि बिखाई हो जाएगी है माने निये मुख्यवांती कमल नाज जी के भी निर्देश ने कि पूरे शहर में से बैनर पोस्टर निटाएगा क्योंकि पूरा शहर बद्रन हो रहा है और जिस प्रकार हमने सुचता में तीन बार इंदोर शहर को नंबर वन लाया है है जो आज बार पिर सर्वे चल रहा है इसका तो चोती भार भी नमबर वन बनाने के लिए हम लुक सब को यह प्रयास करना होगा और सभी लोगों से इन दोर शहर वासरशक् parleक्र बंद्र सभी पार्टियों के सबी लोगों से निवेदन में कि बेनर पोस्टर ना लगाया और फिर जो विवाद हुआ वो दुर्फाग्य प्रूरून घटना है जिस प्रकार से प्रमचारियों के साथ मार्पिकी उसकी एफायर होगी दरसल स्वास्तेमंत्री तुलसी सिलावट के समर्थकों ने जन्र दिन की विधाई संदेश वाले एफोस्टर लगवाई थे लेकिन नगरनिगम के कमचारियों ने उसे हटा दिया आरोप है कि तुलसी सलावट के समर्थकों ने नगरनिगम के कर्मचारियों को पीट दिया आपको ये भी बता दें कि दो महीने पहले बीजेपी विधाइक आकाश विजय वरगिये ने नगरनिगम के एक इंजीनियर को बल्ले से पीटा था जिस पर काफी बवाल मचा था इन दोर से धरमेंद्र कुमार शर्मा की रिपोर्ट